Welcome. ये हमारा वर्ड का पहला ट्यूटोरियल है hindi में। इसमें हम आपको सिखाएंगे कि आप वर्ड, जो कि one of the most popular software है, कैसे यूज कर सकते हैं। हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। फ़िलहाल आज हम लोग सीखेंगे होम मेनू। तो वर्ड को पहले हम ओपन करना सीख लें। वर्ड को ओपन करने के लिए आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है, ऑल प्रोग्राम पे जाना है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस और Microsoft Word 2007। आप चाहें तो वर्ड को विंडो प्लस are करके रन से जाकर विनवर्ड लिखकर भी ओपन कर सकते हैं। ये वर्ड का स्क्रीन है। सबसे टॉप पर जो हमको दिखता है वो उसको हम लोग बोलते हैं title bar. Top left corner पे ये जो बटन दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं Office बटन, और ये शॉर्टकट मेनू बार है। यहाँ पे हम कंट्रोल को मेनू नहीं बोलते हैं वर्ड में, जो ये एक चेंज हुआ है 2003 तक के वर्जन में हम मेनू वर्ड का यूज करते थे। सेवन में जो एक चेंज हुआ और जो अभी तक कंटिन्यू है वो ये जो कंट्रोल है, इस पूरे कंट्रोल को हम लोग बोलते हैं रिबन कंट्रोल। होम में इतने सारे ऑप्शन, इंसर्ट, इंसर्ट में इतने सारे ऑप्शन। तो ये एक चेंज था वर्ड 2003 से 2007 में। तो फ़िलहाल मैं आज आपको बताऊंगा ये जो Office बटन है इसका यूज क्या है और इसके ऑप्शन का आप कैसे यूज कर सकते हैं। तो क्लिक करते हैं Office बटन पे। तो ये जो है सबसे, ये जो है ये आपके रिसेंट फाइल की लिस्ट दिख रही है जो मैंने अपने सिस्टम पे वर्क किया है। इसके बाद न्यू है। अगर आप करंट में जिस डॉक्यूमेंट पे काम कर रहे हैं उसके अलावा भी किसी डॉक्यूमेंट में काम करना चाहते हैं तो आप न्यू पे क्लिक कर सकते हैं। जब आप न्यू पे क्लिक करते हैं तो आपसे पूछता है कि आपके डॉक्यूमेंट के टेम्पलेट क्या होगा। फ़िलहाल के लिए आपको ब्लैंक टेम्पलेट पे क्लिक कर लेना है और इसका शॉर्टकट भी होता है कंट्रोल प्लस एन आप अगर करते हो तो विदाउट पूछे ब्लैंक टेम्पलेट अप्लाई कर देता है। न्यू के बाद जो ऑप्शन है वो है ओपन। ओपन का शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस ओ, जो कि दिख रहा है स्क्रीन पे। ओपन का यूज ये है कि हम करंट में मान लीजिए इस डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं, फर्दर हमको और कोई वर्ड की डॉक्यूमेंट चाहे तो आप उसको ओपन कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है डॉक्यूमेंट में ये वर्ड की, अभी तो हमारे पास कोई वर्ड की फाइल नहीं है। ओपन से आप एग्जिस्टिंग फाइल को ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट है सेव। जो भी आपने काम किया है इस फाइल को अगर सेव करना चाहते हैं तो आप जिस लोकेशन पे चाहें सेव कर सकते हैं। उसके बाद है सेव एज। सेव एज का यूज ये है, सपोज मान लीजिए कि ये एक डॉक्यूमेंट है और अगर हमने मान लीजिए यहाँ पे कुछ चेंज किया और हमने इसको अगर चाह रहे हैं कि जो भी हमने चेंज किया है उसको किसी दूसरे नाम से सेव करें विदाउट ओरिजिनल को चेंज किए हुए, तो आप सेव एज का यूज कर सकते हैं। इसके बाद प्रिंट, प्रिंट में मतलब अगर आपको डॉक्यूमेंट को प्रिंट देना है तो आप प्रिंट का यूज करें। प्रिंट का शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस पी। और यहाँ से मैं अभी प्रिंट के ऑप्शन को नहीं बताऊंगा, इसके लिए एक अलग ट्यूटोरियल है। प्रिंट के बाद प्रिपेयर, प्रिपेयर में तो कई सारे ऑप्शन हैं जो आपके डॉक्यूमेंट से रिलेटेड है। फ़िलहाल मैं जो चीज़ है बताना चाहूँगा वो है, आप चाहो तो पासवर्ड लगा सकते हो। पासवर्ड के लिए अलग कैसे लगाना है, क्या ऑप्शन, उसके लिए अलग ट्यूटोरियल है हमारा। सेंड, ये सब लिस्ट यूज है, अगर आप इसको मेल पे भेजना हो, पीडीएफ में भेजना हो, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। पब्लिश, कुछ ऑनलाइन सर्विसेज हैं, रेयर यूज है, एडवांस यूजर के लिए है। अगर आप इसको ऑनलाइन कहीं अप्लाई ब्लॉग वगैरह पे डालना चाहते हो डाल सकते हैं। एक चीज़ और है यहाँ पे जो सेव एज में आप देखते हैं कई तरीके के ऑप्शन हैं। यहाँ पे देखिए एक पीडीएफ है, एक यूटिलिटी स्मॉल होती है, आप चाहो तो इसको पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं। Okay, that's all for the office menu. I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you for watching.